कहिए कैसे हैं आप? Tips for newly married couples. आज की मेरी वीडियो उन कपल्स के लिए है जिनकी हाल ही में शादी हुई है। अब बताइए आप कैसे हैं? नई ज़िंदगी की शुरुआत हो रही है, बहुत एक्साइटमेंट होगी ना, मतलब एक तरफ तो खुशी भी होगी है ना, और एक तरफ पेट में बटरफ्लाइज भी होंगे कि अब क्या होगा, आने वाली ज़िंदगी कैसी होगी, है ना, यही फीलिंग हो रही होगी ना। तो यकीन मानिए सब अच्छा होगा। हाँ, पर अगर आप कुछ और बातों का ख्याल रखेंगे, ख्याल रखेंगे मीन्स उनको अपनी लाइफ में, आने वाली लाइफ में उनको अप्लाई करेंगे, अपनाएंगे, तो और भी ज़्यादा बेहतर होगा। वही आज मैं कुछ बातें आपको बता रही हूँ। देखिए, सबसे पहली बात तो इस रिश्ते की नींव को ना हमें मजबूत बनाना है। मजबूत कैसे? मैं एक एग्जांपल देती हूँ। जैसे हम पौधा लगाते हैं ना, हम एक पौधा लाए, हमने उस पौधे को लगाया है ना, तो हम शुरू शुरू में उसके ऊपर बहुत ध्यान देते हैं, बहुत ध्यान कि भाई ये एक बार जम जाए मिट्टी में, इसकी जो जड़ें हैं वो जम जाएं, है ना, उसके लिए फिर पानी भी देना, ये देखना कि उसके ऊपर अच्छी धूप आ रही है कि नहीं आ रही, पूरा ध्यान रखते हैं, है ना, ताकि वो जब बड़ा हो, खूब हरा भरा हो, उसमें खूब फल फूल आए। करते हैं ना हम ये। बस रिश्ते में भी ऐसा ध्यान रखना है, रिश्ते की नींव को भी हमें ऐसे ही मजबूत बनाना है, और वो बनाना है हमें प्यार और केयर से, और उसके लिए ज़रूरी है हम एक दूसरे को टाइम दें, जो हमने कमिटमेंट्स की हैं उसको पूरा करें। ये जो वर्ड है ना कमिटमेंट, ये मैं किस लिए कह रही हूँ? आम तौर पर कपल्स क्या होता है शादी के बाद ना फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि भाई जैसे हस्बैंड हैं वो ये सोच रहे हैं भाई मैं जल्दी घर जाके क्या करूँ, अब तो घर पे मिलेगी, मतलब वो तो घर पे ही है ना, अब कोई ये तो बात है नहीं कि भाई जल्दी जाना है, जैसे पहले गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला सीन होता था, हमने जल्दी जाना, ऐसा कुछ नहीं है, घर पे मिलेगी। अच्छा, उधर वाइफ भी ये सोच लेती है कि मैं सज सवर के क्या करूँ, अब तो शादी हो गई, ठीक है बस। पहले मैं किया करती थी, बहुत सारा मेकअप किया करती थी, घंटों शीशे के आगे बैठकर सजती रहती थी, संवरती रहती थी, अब क्या है, अब तो हो गई बस शादी, अब ठीक है बस। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, स्पार्क रहना चाहिए, मतलब ऐसे बन के रहना चाहिए, इस तरह से रहना चाहिए कि एक दूसरे को अट्रैक्ट करें। शादी the end नहीं है, एक नई बिगनिंग है, नई ज़िंदगी की शुरुआत है। इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अब आती है दूसरी बात, अब मैं नहीं हम हो गए हैं। हम सोच ये होनी चाहिए कि जो बात हम में है वो ना तुम में है ना मुझ में है। अब मिलके ही सारे काम करने हैं, सारी ज़िंदगी अब मिलके ही प्लानिंग करनी है, मिलके डिसीजंस लेने हैं। और देखिए इन चीज़ों में जैसे हम कोई डिसीजन भी लेंगे, अच्छा हस्बैंड की लाइकिंग उसमें नहीं है या वाइफ उस चीज़ को लाइक नहीं करती, मतलब अलग-अलग होते हैं ना सोच। अब आ, मतभेद तो हो सकते हैं, है ना, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन तो हो ही सकते हैं ना, अपनी अपनी सोच होती है, तो उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। ये ये चीज़ें तो नॉर्मल हैं, नेचुरल हैं, ये तो होती हैं। मतलब एकदम से सारी चीज़ें तो नहीं मेल खाती। कई बार जैसे हस्बैंड हैं, उनको खाने में कुछ और अच्छा लगता है, वाइफ को कुछ और अच्छा लगता है, वाइफ को घूमने में कहीं और जाना अच्छा लगता है, हस्बैंड को कहीं और अच्छा लगता है, ये तो होता ही है। तो इन चीज़ों में ना ठंडे दिमाग से काम लेना चाहिए, मतलब इसको टेंशन नहीं बनाना, कूलली पेशेंटली इन चीज़ों को हैंडल करना है, क्योंकि ये समय के साथ साथ सब ठीक हो जाएगा। तो हमें जो है, जैसे उनकी लाइकिंग्स हैं, उसकी उनकी जो लाइकिंग्स है उसकी रिस्पेक्ट करनी है। ऐसे गुस्सा गुस्सा नहीं होना, ऐसे नाराज़ नाराज़ नहीं होना। एक ना बड़ी खूबसूरत सी लाइन है, कुछ रिश्ते हैं इसलिए चुप हैं, कुछ चुप हैं इसलिए रिश्ते हैं। इस बात की गहराई को ज़रूर समझना। अब आती है तीसरी बात, एक दूसरे के परिवारों को समझना है। देखिए, जान पहचान तो हो ही गई है ना, जान पहचान तो जैसे पहले मिलना जुलना हुआ, देखना दिखाना हुआ, फिर कोई सेरेमनी हुई, फिर कोई फंक्शन हुए, फिर फ़ोन पे भी बातें हुई होंगी, एक दूसरे की फैमिलीज़ को थोड़ा बहुत तो जानने लग गए होंगे। अब हमें समझना है उनको, समझ रहे हैं इस बात को? अब हमें समझना है क्योंकि अब एक परिवार हो गया है। मतलब जैसे जो वाइफ हैं वो आ, समझे कि भाई आ, मेरे जो इन लॉज हैं उनकी क्या फीलिंग्स हैं, हस्बैंड ये समझे कि मेरे जो इन लॉज हैं उनकी क्या फीलिंग्स हैं। वाइफ हैं तो अपने इन लॉज का ख्याल रखें, है ना, हस्बैंड हैं वो भी अपने इन लॉज का ख्याल रखें। कई बार क्या होता है कि ना हम किसी और की बातों में आके ना अपनी सोच उनके प्रति नेगेटिव बना लेते हैं, या फिर हमारा ही नज़रिया ऐसा होता है। जैसे हमारी फैमिली में ही कुछ ऐसा हुआ, जैसे एक हस्बैंड हैं, है ना, उनके जो फादर हैं उनकी अपने इन लॉज से नहीं बनती, तो वो ये सोच रहा है कि भी मेरी भी ऐसी रहेगी, मेरी भी नहीं बनेगी। ये सोच नहीं रखनी। भाई आपकी अपनी लाइफ है, आपकी अपनी गृहस्थी है, आपने इसको अपने हिसाब से चलाना है, किसी और के हिसाब से नहीं चलाना, जो आपको सही लगता है। अब आप बड़े हो गए हैं, मैच्योर हो गए हैं, शादी हो गई है आपकी, समझदारी से काम लेना है। कोशिश यही करनी है कि सबने मिलजुल कर रहना है। भाई चाहे आप दूर रहते हैं, दूर रह के जॉब कर रहे हैं या एक ही घर में रह रहे हैं, समझदारी से दोनों दोनों मामलों में समझदारी से काम लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आती है चौथी बात, प्यार भले ही गहरा ना हो पर विश्वास बहुत गहरा होना चाहिए। कोई झूठ नहीं बोलना, किसी तरह की कोई चोरी नहीं रखनी, है ना, कोई बात छिपानी नहीं है, मतलब बिल्कुल क्लियर रहना चाहिए। ये जो विश्वास है ना, ये टूटने पे आवाज़ नहीं करता, पर इसकी जो गूंज है ना वो पूरी ज़िंदगी सुनाई देती है।
और जब शक की एंट्री होती है ना लाइफ में, तो उसी दरवाजे से विश्वास, प्यार बाहर निकल जाता है। एक पत्नी ने अपने पति से पूछा कि तुम देर से आए तो मुझे फिक्र हुई, मुझे चिंता हुई, और अगर मैं देर से आई ऑफिस से, अगर मैं देर से आई तो मैं शक क्यों हुआ? तो ये जो विश्वास है ना, ये दोनों को बना के रखना है। ये जो मैं बात कर रही हूँ कि विश्वास बहुत गहरा होना चाहिए, ये जो मैरिड लाइफ का एक मजबूत पिलर होता है ये, अगर ये हल्का सा भी दरक गया ना, फिर लाइफ जो है ना आगे प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि विश्वास को बनाए रखना। और इनके लिए क्या ज़रूरी है? आपस में बातचीत। आपस में आप अच्छी तरह से क्वालिटी टाइम स्पेंड कीजिए, बातचीत कीजिए, खुल के बातचीत कीजिए, सारी बातचीत कीजिए, मतलब उनको एज ए फ्रेंड ट्रीट कीजिए, हस्बैंड को या वाइफ हैं, वाइफ को एज ए फ्रेंड ट्रीट कीजिए। जब हम इतने खुले होंगे, सारी बातें करते होंगे, सब एक दूसरे के बारे में पता होगा, फिर ये सिचुएशन नहीं आएगी। समझ रहे हैं आप इस बात को? ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इस, इस आपकी इस लाइफ में, इस नई ज़िंदगी में विश्वास। अब आता है फिफ्थ पॉइंट, मान के चलिए नो बॉडी इज़ परफेक्ट, कोई भी परफेक्ट नहीं है भाई, चाहे हस्बैंड है चाहे वाइफ है, कोई ना कोई प्लस माइनस पॉइंट हर एक में होते हैं, ठीक है, एक दूसरे में है, उसको एक्सेप्ट करना है, मतलब एक्सेप्ट करना है, दिल से स्वीकार करना है कि कोई बात नहीं, और बजाय कमियां ढूंढने के बेस्ट क्या है कि उनके प्लस पॉइंट खोजे जाएं। भाई हाँ ठीक है, ये माइनस पॉइंट है, चलो कोई बात नहीं, प्लस पॉइंट भी तो है, उसको खोजना है समय समय पर और उसको अप्रिशिएट भी करना है। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। और एग्जाम्पल्स देखने हैं अपने आसपास, अपने आसपास भी, जैसे हमारी कोई फैमिली में है, कोई हमारे फ्रेंड सर्कल में है, कोई हमारे रिश्तेदारी में है, मतलब अच्छी अच्छी चीज़ें, जैसे वो कपल है, जैसे मान लीजिए पड़ोसी हैं, है ना, तो उसमें जो वाइफ है वो हस्बैंड की बहुत केयर करती है, उनका बहुत ख्याल रखती हैं, मतलब खाने पीने का, हर एक चीज़ का, मतलब बहुत, जब भी वो आते हैं बाहर से, ऑफिस से आते हैं तो वो बाहर खड़ी होती हैं, वेट कर रही होती हैं। तो ये चीज़ देखनी है कि दोनों में आपस में प्यार कितना है। ये चीज़ सीखनी है कि अच्छा लगता है एक दूसरे की केयर करना, एक दूसरे का ख्याल रखना, एक दूसरे की सपोर्ट बनना। जैसे एक रिश्तेदारी में है, है ना, तो जो वाइफ है उन्होंने अपने हस्बैंड को बहुत सपोर्ट किया। सपोर्ट कैसे कि जैसे उन्होंने अपना बिजनेस शुरू किया, पहले वो जॉब करते थे, अब अपना बिजनेस शुरू किया और उसमें वो ढाल बनी, मतलब सपोर्ट किया कि आप कर सकते हो, और दोनों ने मिलके किया, आज वो दोनों सक्सेसफुल हैं।
तो ये चीज़ भी कि भाई देखो उन्होंने कितना सपोर्ट किया था, हम भी ऐसे कर सकते हैं, हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते। या एक कपल है वो बहुत सरप्राइजेस देता है एक दूसरे को समय समय पर, कभी कोई गिफ्ट ले आके, कभी कुछ करके, तो वो अच्छा लगता है, एक खुशी मिलती है ना, और क्या है। तो जहाँ से भी कोई भी अच्छी चीज़ मिलती है ना हमें सीखने को, देखने को, कि हम इसको अपनी लाइफ में अप्लाई कर लें तो हमें भी अच्छा लगेगा, हमें भी खुशी मिलेगी, वो करना है। करना तो हमें ऐसा ही चाहिए, पर हम करते क्या है, हमारा फोकस थोड़ा सा ना हट जाता है, मतलब थोड़ा सा लड़ाई झगड़ा, रूठना मनाना, ऑफिस से लेट हो गए, क्यों हो गए, ये क्या मतलब हुआ, अच्छा फिर बात नहीं करना, दो दो दिन बात नहीं करना, नाराज़ रहना, खाना नहीं खाना, मतलब और चीज़ों पे गुस्सा उतारना, ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। देखिए अगर लड़ाई झगड़ा तो छोटा मोटा तो चलता ही रहेगा, ये तो होना ही चाहिए, और बल्कि ये भी कहते हैं कि इससे तो प्यार बढ़ता ही है। तो ये चीज़ नहीं है कि लड़ाई झगड़ा होता है तो हमारी आपस में नहीं बन सकती, ऐसा नहीं है। कोशिश ये करनी चाहिए कि जितनी जल्दी हो उसको पैचअप कर लें, मतलब इन चीज़ों को बढ़ने नहीं देना चाहिए। देखिए लड़ाई झगड़ा होगा ठीक है, पर कोशिश हमेशा झुकने की, चलो भाई हाँ ठीक है ख़त्म करते हैं। दोनों की इक्वल ड्यूटी है इसमें, ये नहीं है कि भाई हस्बैंड ही झुके या वाइफ ही झुके, दोनों की जहाँ भी लगे कि हाँ ऐसा हुआ, ये ठीक नहीं हुआ, ये नहीं होना चाहिए था, तो माफ़ी मांग लेने में कोई दिक्कत है? ये तो अच्छा ही लगता है, मतलब इससे लगता है कि हाँ हम केयर करते हैं, हम नहीं चाहते बात बढ़ाना, और बातें बढ़ने भी नहीं चाहिए। आपस में आपकी कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, आपस में करो, क्लियर करो, पर ये क्या मतलब हुआ कि बात ही नहीं कर रहे, इतना टाइम हो गया, इतनी देर हो गई, ऐसे नहीं करना। एक बड़ी खूबसूरत सी लाइन है कि कुछ इस तरह से मैंने अपनी ज़िंदगी आसान कर ली, कभी माफ़ कर दिया, कभी माफ़ी मांग ली। सिंपल सी बातें हैं। ये जो मैं बातें बता रही हूँ ये ऐसी कोई बहुत लंबी चौड़ी बातें नहीं है, सिंपल सिंपल सी हैं, बस इन्हीं को ही अप्लाई करना है, फिर देखिएगा क्लियर। अब आता है सिक्स पॉइंट, एक दूसरे को स्पेस देना। भाई जहाँ पर एक दूसरे की बहुत केयर करनी है, एक दूसरे का ख्याल रखना है, वहीं पर ये भी एक केयर का पार्ट है, क्या कि एक दूसरे को स्पेस देना है। एक दूसरे को, मतलब जैसे मैरिज से पहले उनकी अपनी लाइफ थी, वो अपनी हॉबीज़ थी, अपने इंटरेस्ट थे, उस चीज़ों को उनको करने दीजिए, अच्छा लगेगा। जैसे हस्बैंड हैं, वो जाते थे हर शाम को क्लब जाते थे, अब शादी के बाद अब वो कंटिन्यू नहीं कर पा रहे, नहीं हो रहा। या वाइफ है, वो पहले पेंटिंग किया करती थी, ड्राइंग किया करती थी, अब नहीं हो पा रहा, तो अब करना है। ये जो स्पेस दे रहे हैं ना, वो इसलिए दे रहे हैं कि जो अपने इंटरेस्ट, अपनी हॉबीज़ है, उसको करना है, वो ज़रूरी है, वो अच्छा भी लगता है।
भाई अपना भी मान लीजिए कोई फ्रेंड सर्कल है, चलो किसी को बुला लिया, चलो किसी से मिलने चले गए, ये ये चीज़ें होनी चाहिए। फिर ना ये बंधन नहीं लगता, नहीं तो लगता है कि ये तो बंधन हो गया, भाई मेरे तो फ्रेंड सर्कल ख़त्म हो गया, मैं तो बिल्कुल बंद गई, मैं तो घर से बाहर नहीं निकल सकती। वाइफ ये सोच रही है या हस्बैंड भी यही सोच रहा है। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। हाँ, अगर मिलके कर रहे हैं तो और भी अच्छी बात है। जैसे हस्बैंड रोज़ वॉक पे जाते हैं, अब वाइफ ने भी शुरू कर दिया उनके साथ जाना, बहुत अच्छी बात है। इससे तो और अच्छी ट्यूनिंग होगी, भाई मिलके इंटरेस्ट कर रहे हैं पूरे। या जो वाइफ का पेंटिंग में इंटरेस्ट है, हस्बैंड उसकी पेंटिंग में इंटरेस्ट ले रहा है कि तो बहुत अच्छी है, भाई मैं भी सीखना चाहता हूँ, इसमें क्या गलत बात है। अगर एक दूसरे के इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लेंगे तो और भी अच्छी बात है, और अगर नहीं ले रहे इंटरेस्ट तो कम से कम उनको डीमोटिवेट भी नहीं करना कि ये क्या फालतू की चीज़ है, क्या कर रहे हो, छोड़ो इसको। अब आता है सेवेंथ पॉइंट, मिलकर फ्यूचर प्लान करना है। एकदम सेफ, एकदम सिक्योर। भी जैसे प्लानिंग करके चल रहे हैं कि नेक्स्ट ईयर तो हम गाड़ी ले लेंगे, ठीक है ना, तीन साल बाद हमारा अपना घर होगा। देखिए अगर हस्बैंड वाइफ आप दोनों अर्निंग हैं फिर तो उस हिसाब से हम खर्चे भी बांध सकते हैं कि इतना खर्चा हमने हर महीने करना है, मतलब प्रॉपर एक बजट लेके चलें, इतना करना है, इतनी सेविंग करनी है, सेविंग करनी करनी है। देखिए सेविंग इस टाइम पे ना बहुत मन करता है कि ये भी खर्च कर लो, ये भी, और खर्चा कपड़े खरीदने में या शॉपिंग करने में, ये ये चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, और घूमने फिरने में, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पर हमेशा सेविंग जो है ना उसका भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि लाइफ है, देखिए अप डाउन्स आते रहते हैं, चैलेंजेस हमारे सामने आते रहते हैं। हमारे बैंक में सेफ मनी रखा होगा फिर दिक्कत नहीं होगी। कम से कम छः महीने का हमारे पास इतना होना चाहिए कि अगर कोई भी प्रॉब्लम आ जाए तो हमारे पास इतना पैसा है, सेफ है, सिक्योर है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। ये इसलिए कह रही हूँ मैं कि आपने देखा होगा, जैसे अभी एक्सपीरियंस किया हम सब ने कोरोना में, है ना, जॉब्स भी चली गई थी, घर बैठ गए थे, कितनी दिक्कत हुई, सोर्स ऑफ इनकम ही ख़त्म हो गए थे। इसलिए बहुत ज़रूरी, देखिए लाइफ में चैलेंजेस तो आते रहते हैं ना, तो अगर हम मेंटली प्रिपेयर होंगे तो दिक्कत नहीं होगी ना, फिर लाइफ इजी रहेगी, फिर एकदम से ये नहीं होगा कि ये क्या हो गया, टेंशन में नहीं आ जाएंगे हम। इसलिए ये चीज़ ज़रूरी है। और अगर एक ही घर में अर्निंग है, मतलब वाइफ मान लीजिए काम नहीं करती, हस्बैंड ही करते हैं, तो उस हिसाब से कि भाई हमने इतनी सेविंग करनी है, हमने खर्चा इस तरह से करना है, और एक्स्ट्रा इनकम कैसे कर सकते हैं, इसका सोर्स भी देखना पड़ेगा।
क्योंकि आगे आगे खर्चे और बढ़ेंगे, फैमिली बढ़ेगी, ये तो स्वाभाविक है, फैमिली बढ़ेगी, खर्चे भी बढ़ेंगे, तो ज़रूरी है कि ये चीज़ को भी देखा जाए ताकि लाइफ बिल्कुल स्मूथ निकले, कोई कम से कम फाइनेंस को लेकर, पैसों को लेकर तो कम से कम कोई दिक्कत ना हो। तो देखिए यही थी बस छोटी छोटी सी बातें, बस इनका ख्याल रखना है। इन बातों का ख्याल रखेंगे ना, देखिएगा आने वाली ज़िंदगी कितनी अच्छी, कितनी खूबसूरत निकलेगी। जो मैं स्टार्टिंग में एक पौधे की बात कर रही थी ना, आगे आने वाले समय में वही एक हरा भरा और खूब फलदार, खूब विशाल पेड़ बनकर उभरेगा, यकीन मानिएगा। तो एक बार फिर से आप दोनों को बहुत बहुत बधाई। और मैं पता है क्या दिल से यही चाहती हूँ, मैं दिल से यही कामना करती हूँ कि ना आप एक एग्जाम्पल सेट करें, इस तरह के कपल बने, इस तरह के कपल बने। आमतौर पर हम सुनते क्या हैं, यही हो रहे हैं ना, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, आपस में बनती नहीं है, रूसम रुसाई, रूठम रूठाई, ये चीज़ ना होना, मतलब इतना प्यार हो, इतनी केयर हो, इतना विश्वास हो, मतलब एक एग्जाम्पल सेट करें कि कपल हो तो ऐसा हो, लोग देखें आपको। और होते हैं ऐसे, होते हैं कपल्स, बहुत केयरिंग होते हैं, बहुत प्यार करते हैं एक दूसरे को। ऐसे बनना है हमें। वैसे आप बताएं आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें ये जो एक बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।